ये उत्तराखंड और देहरादून के लिए गर्व की बात है कि उत्तराखंड की एक बेटी ने यूपी में जाकर जो UP PCS है उसमें टॉप किया है, यानी टॉप फोर में वो आई हैं। हमारे साथ आकांक्षा गुप्ता जी हैं, उनसे पूछते हैं। आकांक्षा जी, किस तरह देखते हैं अपनी सफलता को, किस तरीके से आप आंक रही हैं?
बहुत खुश हूँ। रैंक फोर की तो उम्मीद भी नहीं थी, यही था कि कहीं लिस्ट में नाम आ जाए। रैंक फोर आ गया तो बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ मैं और बहुत ही बधाइयाँ मिल रही हैं मुझे। और मुझे इस बात का और भी ज़्यादा खुशी हो रही है कि मुझे उत्तराखंड से तो बधाइयाँ, UTTAR PRADESH से तो मिल ही रही हैं, मुझे मेरे स्टेट से भी बहुत ज़्यादा बधाइयाँ मिल रही हैं दोनों तरफ से। मुझे यहाँ के डीजी एजुकेशन सर ने फ़ोन करके बधाई दी अभी, थोड़ी देर में शायद सीएम सर का भी कॉल आएगा, तो मुझे बहुत ही खुशी हो रही है और बस इस खुशी को लफ्ज़ों में बयां करना अभी बहुत मुश्किल है।
जी अच्छा, आपने तैयारी की अगर बात करें तो किस तरीके से तैयारी करते रहे, क्योंकि हम युवा उसमें देखते हैं तो कई चीज़ें मैनेज करनी पड़ती है, आप घर में भी मैनेज करते होंगे, उसके साथ साथ पढ़ाई, क्या आपका शेड्यूल रहा है?
मैं सेल्फ स्टडी से ही पढ़ रही थी और 2017 से पढ़ रही थी इसके लिए, और पढ़ती मैं दिन भर रहती थी कि जब मन करता था तब पढ़ती थी और जब मन नहीं करता था तब नहीं पढ़ती थी। बस कहीं भी ब्रेक नहीं छोड़ा था किसी भी दिन में कि ब्रेक ले लिया, क्योंकि फिर उससे कंटिन्यूटी टूट जाती है। नहीं मन कर रहा है आप करंट अफेयर्स कर सकते हैं, बस इसी तरह कंटिन्यूटी मेंटेन करके रखें हम तो फिर हमारे दिमाग में चीज़ें बैठती रहती हैं और फिर हम मोटिवेट भी रहते हैं कि हमने आज इतना पढ़ लिया, हमें दुख नहीं होता कि हमने आज दिन ख़राब कर दिया। तो उससे बिल्कुल उससे आंसर्स भी बहुत अच्छे बनते हैं क्योंकि हम कंटिन्यूअसली कुछ इवेंट्स को एनालाइज कर रहे होते हैं। बस यही है अभी तो।
तो किस तरीके की परीक्षाएं आपने इससे पहले दी हैं और क्या भविष्य में भी आप किसी और चीज़ की तैयारी कर रही हैं?
जी, मैंने इससे पहले चार बार यूपीएससी की परीक्षा दी है। दो बार मेरा प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ, दो बार मेरा मेंस नहीं क्लियर हुआ, एक बार तेरह नंबर से, एक बार दो ही नंबर से रह गया था। उसके बाद मैंने UP PCS भी, ये फिफ्थ अटैम्प्ट है मेरा, चार अटैम्प्ट मैं इसमें दे चुकी थी। तीन बार तो मेरा प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ, चौथी बार मैं इंटरव्यू तक गई थी बट फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ, और फिफ्थ में तो अब मुझे फोर्थ रैंक मिल गई है। इसके अलावा मैंने राजस्थान पीसीएस भी दिया था, हरियाणा पीसीएस भी दिया था, बिहार पीसीएस और हिमाचल प्रदेश पीसीएस भी दिया था, और अभी उत्तराखंड का पीसीएस मैंने दिया हुआ है करेंटली, जिसका मैंने मेंस लिखा हुआ है अभी। तो,
तो आपने बिल्कुल भी अगर कहा जाए तो तमाम परीक्षाएं आप देती रहीं और बिल्कुल भी आपने उसमें वो नहीं छोड़ा, यानी कहा जाता है कि आपने बिल्कुल भी उसमें छोटी सी भी पीछे नहीं रही यहाँ पे। और अगर दूसरी बात ये कहें कि आपने अगर इस पूरी जो सफलता आपको मिली है, किसको आप सफलता का उसका आधार मानेंगे, किसके आशीर्वाद से, तमाम इसको किसका श्रेय देना चाहेंगे?
देखिए, बहुत सारे लोगों का श्रेय है इसमें। मेरी भगवान का तो है ही बिल्कुल श्रेय, जो उन्होंने मुझे इतना अच्छा रिजल्ट दिया। मेरी फैमिली का बहुत अच्छा योगदान रहा है। मेरे चा क्योंकि मैं इतनी UP और UP PCS और उत्तराखंड पीसीएस एटलीस्ट तीन तो ये मैं साथ साथ प्रिपेयर कर रही थी। तो मेरे को कई बार टाइम मैनेजमेंट इशू हो जाता था, तो यूपी के लिए तो मेरे चाचा जी ही पढ़ के मुझे बता देते थे इकोनॉमिक्स सब, बजट, नोट्स सब, ताकि वो, क्योंकि सिलेबस तो सेम ही था लगभग, तो जो यूपी में यूपी स्पेसिफिक लिखना था वो उन्होंने मेरा काम बहुत आसान कर दिया। मेरा मैथ्स थोड़ा कमज़ोर था, तो मैथ्स में मेरा छोटा भाई वो आईटी की तैयारी कर रहा है, तो उसने मेरे को हेल्प कर दिया। और बाकी मैं UTTAR PRADESH सरकार का इसमें बहुत ज़्यादा धन्यवाद करना चाहूँगी कि उन्होंने करप्शन फ्री तरीके से और 10 महीने के अंदर अंदर पीसीएस का एग्ज़ाम कंडक्ट करा के कंप्लीट कराया सक्सेसफुली, करप्शन फ्री। और मैं यूपी जो आयोग है कमीशन, वहाँ पे भी जो उनके अध्यक्ष जी हैं उनका भी बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी। मैं वहाँ दो बार इंटरव्यू दे के आ चुकी हूँ और इतना मैं एकदम कॉन्फिडेंटली कह सकती हूँ कि वहाँ पे कोई भी भेदभाव नहीं होता है कि यूपी से हैं या, या नहीं है। इनफैक्ट जब वहाँ पे जो अध्यक्ष महोदय हैं उनको पता होता है कि बच्चे कितने नर्वस हैं, तो वो हर सिटिंग से पहले आके मोटिवेट करके जाते हैं, तो उससे तो एकदम कॉन्फिडेंस लेवल ऊपर उठ जाता है। तो सबका योगदान रहा है इसके अंदर।
ये थी आकांक्षा जी, जिन्होंने अपने परिवार की तो आशीर्वाद बताया है अपनी इस सफलता में, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने यूपी सरकार का भी धन्यवाद दिया है। कैमरामैन पवन के साथ मैं पंकज पंवार, BHARat SAMACHar, देहरादून।